बिसमिल्लाय रह्मानी रहीम अस्लाम अलेकुम डियर स्वार्ट्स आज की वीडियो में मैं आपसे आइकॉंप पार्ट वन की शॉर्ट डेफिनेशन का चैप्टर नूबर टू डिस्कस करना चाहरा हूँ और इसमें जो है वो बिल्कुल चैप्टर वन की तरह आपको डेफिनेशन का नाम मिलेगा और आगे उसके एक्स्प्लेशन दी भी है तो मैं उसकी रिटिंग भी करोंगा और साथ आपसे उसका कॉंसेट भी डिसकस करोंगा तो यहाँ पर मेरे पास जो है वो पेज नूबर 528 है चैप्टर नूबर 2 है फर्स डेफिनेशन जो है वो लिखी भी अजी ट्रांजेक्शन किसको कहते हैं तो ट्रांजेक्शन की यहाँ पर जो वर्डेंग है वो है बिजनस इवेंट इवेंट इन तरम्स अफ मनी और बिजनस का इवेंट कोई भी वाकिया जिसका तालुक जो है वो पैसे के साथ हो और जिसको जो हम बुक्स ओफ अकाउंट में रिकॉर्ड करें जब भी बुक्स ओफ अकाउंट का वर्ड आता है इसका मतलब होता है अकाउंटिंग में जर्नल और लेजर तो कहता है कोई भी औरें उस लेए देन को हम ट्राइक्शन कहते हैं ठीक है उस वाकिय को उस अ क्राइब Jim Bridge क्याते हैं अब आगे वा इस अचैकर यो और फार्ट में जिसेatura में उद्माट होता है कि payment जो है फ्यूचर में दी जाएगी या ली जाएगी उसको हम credit transaction कहते हैं तो simple definitions हैं तो अब यहां पर if the value of a transaction is met in cash अगर transaction के passage जो है वो cash में मिल जाए इमिडियेटली फॉली तोर पर उसको हम cash transaction कहते हैं जैसा कि उसने example दी भी है कि furniture जो है वो bought किया प्रचेस किया cash पर credit transaction में कहा रहा है जी if the value of a transaction is not met in cash यह नहीं कि same definition है सिर्फ not covered बीच में आएगा और credit transaction की वो definition बन जेगी और यहां पर इसकी जो example दी भी वो क्या है कि furniture प्रचेस किया on account और on credit उधार पर हम furniture अगर खरीदेंगे तो credit transaction है उसके बाद fourth और fifth में लिखा वजी external transaction और internal transaction के बारे में external का मतलब है बैरूनी internal का मतलब है अंदूनी ठीक है अब external transaction कि इसको कहते है वर्डिंग लिखी विया transaction taking place with an outside person or organization is called external transaction कोई भी ऐसा लिन देन जो company से बाहर होता है या company के बाहर के person या party से हो रहा होता है उसको external transaction क्याते हैं जैसे कि machine purchase की है एक company ने खालिद ब्रदर से तो खालिद ब्रदर जो है वो कोई supplier है बाहर का person है इसका company के साथ कोई link नहीं है तो अगर हम बाहर के person से कुछ चीज खरीदेंगे तो वो एक external transaction होगी तो और जो company की boundary में transaction है business की boundary में जो transaction हो रही होगी उसको जैवा internal transaction का जाएगा जैसा कि उसने का a transaction with which no outside person or organization is involved is called internal transaction जैसा कि loss of furniture by fire आग लग जाती है अगर furniture को तो यह business का एक internal event है इसको internal transaction का नाम देंगे paper transaction की definition में क्या लिखा हूँ है when there is no question of meeting the value of a transaction it is regarded as a paper transaction ऐसी कोई transaction जिसका हमें को future में जो हो कोई benefit expect ना हो रहा हो ठीक है तो उसको जो है वो paper transaction का नाम देंगे जैसा कि 500 रुपीस lost हो गया है तो यहाँ पर यह वाली paper transaction कराएगी जिसमें जो है वो जो आपकी transaction है उसकी value जो है वो come back जिसकी ना हो रही हो वो paper transaction की definition में आएगी monetary events और non-monetory events की definition है monetary का जो word है वो money से निकलाए और events का मतलब वाकिया तो वो activities वो वाकिया जिनका तालुग पैसे से होता है ठीक है उनको जो है हम monetary events कहते हैं और वो events जिनका तालुग जो है वो पैसे के साथ ना हो वो non-monetory events कहलाते हैं इनकी definitions को लिखी में है events which are related with money जैसा कि we change the financial position of a person जिन से business या person की financial position चेंज हो जाए उसको monetary one कहेंगे जैसे कि shopping करना marriage ceremony वगरा आप shopping जब करने जाते हैं तो definitely हमारी मौशी सूरत्याल यानि financial position पर फरक पड़ता है पैसे हमारे खर्च होते हैं तो वो हमारी financial position शॉपिंग की वैसे जो है वो definitely weak हो रही होती है तो ये इसमें चुनके शॉपिंग में पैसे involved है इसलिए शॉपिंग जो है वो एक monetary event है इस तरह से शादी वह रहा कि खराजाद होते हैं वो भी monetary event marriage ceremony भी जो है monetary event के लाएगा जबकि non-monetary event की जो definition है वो उसके बिल्कुल reverse होगी इसमें का लिखा events which are not related with money and which do not change the financial position of a business are known as non-monetary events जैसा के winning a game game आप कोई जीच जाते हैं ठीक है इसी तरह से कोई lecture अगर deliver कर रहे हैं मिटिंग में तो इसमें कोई पैसे involved नहीं है अगर without money ये पैसा ये काम हो रहा है तो उसको जो है वो आप non-monetary event कहोगे उसके बाद आ रहा है जी quantitative change के वाले से यहाँ पर definition है this change the total value of asset and liabilities of a business concern ऐसी कोई भी तबदिली जिसकी वैसे जो है वो asset की पूरी value change हो जाए या liability की पूरी value change हो जाए उसको हम कहते है quantitative change जैसा कि उसने कहा जी 50,000 की company में machinery पड़ी भी थी वो destroy हो गई है तो यह इसका मरलाब एक asset मुझूद था अब वो नहीं है ठीक है तो यह quantitative change के लाएगे और overall total assets में अगर business में 10 assets पड़े में तो एक machinery के damage होने के बाद remaining assets 9 रहा गए उसका मरलाब है इस transaction से जो है वो आपके business के assets या liability की value भी effect होती है और qualitative change में क्या है this cause increase or decrease in the different elements of assets अगर assets की total value चेंग ना हो बलके increase हो रही हो या decrease हो रही हो तो उस change को जो हो qualitative change का नाम देते हैं अगर आप depreciation जो हो चार्ज करते है machinery पर तो इसमें जो decrease आ रही है machinery मौजूद है उसकी decrease जो होई है यह उसकी performance जो effect होई है इसकी value डाउन होगी है तो वो आपकी qualitative change के लाएगी accounting equation हम बड़ी details से पड़ चुके है accounting equation वाले chapter में यहाँ पर भी definition दी वी है कि the expression of the equality of an entity's asset with the claim against them ठीक है assets के उपर जो claim होता है उसको जो हम accounting equation में show करते है और वो कहाँ जी assets is equal to claim against assets assets के उपर जो claim है वो बराबर होगा assets के और यह accounting equation के लाएगी further explanation दी वी है assets is equal to liabilities plus honors equity honors equity capital ही को कहेंगे हम और honor equity का मतलब है milkiyat ठीक है तो honor के पैसे और liability outsider के पैसों को अगर हम मिला लें तो जो total contribution होगा वो equals to assets होना चाहिए और equity यानि के milkiyat की अगर हम definition देखें तो equity is the claim against the assets of the business, business के assets पर जो claim करता है ना वो honor करता है और honor अपनी equity की वेज़े से करता है ठीक है और equity में जो है यहाँ पर अब honor भी, अब equity के अंदर उसने दो चीज़ें बताइमी है कि outsider का भी claim हो सकता है अगर outsider like bank से जो है वो loan लिया और उस loan से जो है वो company का asset purchase किया इसका मरलब है कि bank के loan से उस asset की जो है वो purchasing होई है तो फिर यह चीज़ भी जो है वो आपकी part of equity बनेगी तो यह थी स्टोंड समारी chapter number 2 की definitions I hope कि आपको समझ में आई होंगी next video में मैं आपसे chapter number 3 की definitions discuss करूँगा तब तक के लिए आप मुझे इजादत देजी, Allah आफिस जा प्राइब समِّल है कि ऑलाएब सम्क्राइब पंपसे सम्क्राइब की बन्यूझंगा चेक बंपसे है कि बनी ग्राइब है कि झालWow